मूवी की सुरवात होती है और हम देखते हैं ब्रैंडन को जो कि नियू यार्क सिटी में रहने वाला एक बैचलर होता है ब्रैंडन अकेला रहता है इसलिए वो काफी ज़्यादा सेक्स एरेक्टिग होता है ब्रैंडन को कुछ दिनों से उसकी सिष्टर के कॉल सारे होते हैं लेकिन वो उसकी कॉल पिक नहीं करता और ना ही उसे कॉल बैक करता है फिर ब्रैंडन जब अपने ओफिस जा रहा होता है तभी ट्रेन में उसे एक औरत देखने लगती है लेकिन जब वो उसे देखता है तो उस औरत की हालत खराब होने लगती है और फिर जैसे ही वो औरत ट्रेन से उतरने लगती है तो ब्रेंडन भी उसके पीछे ट्रेन से उतर जाता है लेकिन बाहर भीड होने की वज़े से वो औरत कहीं खो जाती है इस सीन से हमें पता चलता है कि ब्रेंडन किसी भी लड़की को किस नजरी से देखता है यानि कि ब्रेंडन की नजर इतनी होती है कि कोई भी लड़की उसे देखकर अनकंफर्टेवल हो जाती है पर इससे ब्रेंडन को कोई भी फरक नहीं पड़ता कि सामने वाले औरत मैरिड है या नहीं ब्रेंडन एक कमपनी में काम करता है और उसने वहां के कम्प्यूटर में भी अपने लिए पॉन वीडियो छुपा के रखा होता है और फिर अगले दिन वह कमपनी में जाता है जहां पर उसके कम्प्यूटर में ज़्यादा वाइरिस होता है तो कमपनी वाले उसे फॉर्मेट करने के लिए ले जाते हैं और ये बात ब्रेंडन को बिल्गुल भी अच्छी नहीं लगती और फिर रात को ब्रेंडन घर आता है और खाना खाते समय भी वो पॉन वीडियो देख रहा होता है और तभी उसे उसकी sister सिसी का call आता है लेकिन Brandon फिर से उसे ignore कर देता है और फिर अगले दिन Brandon की ओफिस में एक अच्छी meeting होती है तो ओफिस के कुछ लोग party करने के लिए एक club में जाते हैं यहां हमें Brandon के एक friend डेविट को दिखाय जाता है डेविड ओफिस में Brandon का boss होता है इसलिए Brandon हमेशा उसकी हां में हां भरता रहता है और फिर डेविड को वहीं club में एक लड़की पसंदा जाती है तो वो उसके साथ flirting करने लगता है लेकिन वो उसके साथ इसके आगे और कुछ भी नहीं कर पाता फिर party के बाद जब Brandon घर जाने लगता है तो वही लड़की उसे अपनी गाली से lift देती है जिसके बाद वो उस लड़की के साथ intimate हो जाता है और जब Brandon अपने घर आता है तो उसे घर के अंदर से music की आवाज आरी होती है पहले तो Brandon को लगता है कि घर के अंदर कोई घुस चुका है पर जब वो घर के अंदर जाता है तो वो देखता है कि वहाँ पर उसकी sister सिसी आई हुई थी वो भूल गया था कि सिसी के पास घर की चावियां भी है सिसी एक singer होती है उसके कुछ show नियू यार्क में होते है इसलिए वो Brandon को उसके साथ रहने देने के लिए request करती है पहले तो सिसी अपने boyfriend के साथ वहाँ पर रहने वाली थी लेकिन उसके boyfriend ने अब उसे दोका दे दिया ये बात Brandon भी जानता है और इसलिए वो उसे रहने की permission दे देता है और अब सिसी के रहने की वज़े से Brandon का freedom जाने वाला था क्योंकि वो अकेला रहकर जो कुछ कर रहा था वो अब नहीं कर पाएगा यहाँ पर Brandon के घर में सिर्फ एकी bedroom होता है तो सिसी को सोफे से ही काम चलाना पड़ता है और फिर जब Brandon आफिस जा रहा होता है तब सिसी उसे उसके सोपे invite करती है और फिर आफिस के बाद Brandon अपने boss डेविट को लेकर सिसी के सोपर चला जाता है और वहाँ पर वो सिसी का song सुनकर थोड़ा emotional हो जाता है फिर इसके बाद सिसी Brandon के boss डेविट से मिलती है और हमेशा की तरह वो सिसी के साथ भी flirting करने लगता है और वो इस तरह से उसे अपनी बातों से पटा लेता है और फिर डेविट उसे Brandon के room में ले जाकर उसके साथ intimate होने लगता है और फिर जब Brandon ये सब देखता है तो उसे काफी गुस्सा आता है क्योंकि उसका boss उसके sister के साथ उसी की कमरे में मजे कर रहा होता है लेकिन वो इसमें कुछ भी नहीं कर सकता फिर अगले दिन Brandon अपने office जाता है जहां पर उसका पहले वाला computer वापस आया होता है और तभी डेविड उसे बात करने के लिए अपने पास बुला लेता है और डेविड को उसके पॉन वीडियो के बारे में भी पता चल चुका था क्योंकि उसके computer की hard disk पॉन वीडियो से भरी हुई थी और इसलिए वो उसे बहुत बाते सुनाने लगता है और फिर उसी रात ब्रेंडन अपने कोवर कर मेरियन के साथ डेट पर जाता है मेरियन एक married औरत होती है लेकिन अब वो separate हुई थी फिर भी मेरियन इस relation को एक commitment की तरह मानती है इन दोनों के खयाल काफी अलग होते हैं लेकिन फिर भी इनकी डेट काफी अच्छी जाती है और फिर घर आकर ब्रेंडन बातरूम में जाकर मास्टर बेट कर रहा होता है और तभी सिसी गलती से बातरूम में आ जाती है और वो ब्रेंडन को मास्टर बेट करते हुए भी देख लेती है जिसके बाद ब्रैंडन अब काफी गुस्सा हो जाता है क्योंकि उसे अब उसी के घर में प्राइवेसी नहीं मिल रही थी इसलिए वो सिसी पर बहुत चिलाता है जिसके बाद सिसी ब्रैंडन की ओपन लैपटॉप पर पौन बेपसाइड भी खुला हुआ देख लेती है और फिर ब्रैंडन आके लैपटॉप को बंद करता है जिससे अब उसकी सिस्टर को भी पता चल जाता है कि वो सेक्स एडेक्टिड है तो वो डिश्टर्ब होकर बाहर चली जाती है और अब ब्रैंडन सरम के मारे अपनी सारी मैगजीन और लैपटॉप को बाहर फेक देता है और फिर अगले दिन ब्रैंडन आफिस आता है वो वहाँ पर मैरीन को अकेला देखकर उसे किस करने लगता है फिर वो मैरीन को लेकर एक होटल रूम में आता है यहाँ पर ब्रैंडन उसके साथ इंटीमेट होना चाता है लेकिन उससे कुछ नहीं हो पाता तो यह देखकर मैरीन वहाँ से चली जाती है इसके बाद ब्रैंडन उसी रूम में एक प्रोस्टिटीट को बुलाता है और फिर वो उसके साथ इंटीमेट होता है इसके बाद ब्रैंडन जब घर आता है तब सिसी डेविट को कॉल कर रही होती है तो यham disent कर ब्रैंडन सीसी को डेविट से दूर रहने को बोलता है क्योंकि डेविट उसका बास है और उसकी भी एक फैमिली थी ब्रैंडन को सीसी गेरजी में दार और बोज लगरी होती है इसलिए वो सीसी को वहाँ से चले जाने को कहता है फिर वो वहां से जाते हुए Sissi से बोलता है कि उसके आने से पहले वो वहां से चली जाए फिर वो वहां से चला जाता है Sissi को उसकी बाते सुनकर काफी बुरा लगता है और वो रोने लगती है इसके बाद Brandon एक कलम में आता है जहां वो एक लड़की के साथ बहुत बुरी बाते करने लगता है जिसे उस लड़की का बॉइफ्रेंड भी वही होता है और वो Brandon की खुब दुलाई करता है जिसके बाद Brandon एक प्रोस्टिटूट के घर आता है और वो उसके साथ इंटीमेट होता है फिर वहाँ से Brandon ट्रेंड से घर आने लगता है लेकिन बीच में ही उसे ट्रेंड से उतरना पड़ता है क्योंकि आगे ट्रेक पर किसी ने सुसाइट किया हुआ था और जब ये बाद Brandon को पता चलती है तो उसे सिसी की बहुत फिकर होने लगती है और वो सिसी को बहुत कॉल करने की कोसिस करता है लेकिन वो कॉल नहीं उठाती फिर Brandon को टैंसन होने लगती है और वो घर आने लगता है और जब वो घर पहुँचता है तो वो देखता है कि सिसी ने सुसाइट किया हुआ था लेकिन अभी उसकी हार्टबीट चल रहही होती है फिर सिसी को hospitalized किया जाता है और वो होस में आ जाती है जिसके बाद ब्रेंडन अकेले में जाकर रोने लग जाता है क्योंकि उसकी बुरी आदतों और गलतियों के वज़े से सिसी मरते मरते बची है फिर दिखाय जाता है ब्रेंडन हमेशा की तरह ट्रेन से अपने office जाने लगत फिर से उसे एक औरत देख रही होती है लेकिन ब्रैंडन उसे कुछ भी रिस्पॉंस नहीं करता मतला ब्रैंडन अब सुधर चुका है और ये मूवी यहीं पर खतम हो जाती है